तो किसान वायो आज मैं आपको बताऊंगा दवाई लगाने से लेकर इसकी हर्वेस्टिंग तक किस तरीके से हमने ये काम किया है आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा तीन येकण का खेत है यानि हमारे यहां का पंदरे भीगा तो जैसे कि आप देख पारे हो इसमें हमने जो पेरागड दवाई लगाई है इसका हमने 24 गंटे बार रेल्ट देखा है तो 24 गंटे बाद हमें ये इस तरह का रेल्ट यहां पर देखने को मिल गया इसकी जो पत्तियां है पूरी तरह यहां पर पूरी तरह खतम हो गई और उसके बाद जो अब बची है वो हमारी फली काफी यहांपे आप देख पारे हो गारे यह देखिए और यह देखिए पीछे कवाडड जो है इसको यह फैला रही है और आगे से काफी चीतर यह काट रही है और मैं आपको फली भी दिखा रहा हूं और इससे पहले किसान वाइओं कम मायन से अगर मुंह कटा नहीं है तो तो आपको सबसे पहले पयरकोयट दवाइँ मारणी परत्यें इसमें जैसे कि आप देख पारे हो हमने पयरकोयट इसमें 24 गंटे पहले प्रफली देख लीजिए इस तरह की हमारी मुंग में यह फली देखने को आप लोगों को मिल लए और आप मुझे कमेंट बता सकते हैं इसकी पैदाबर क्या सकती है और आपको मैं पूरा प्रोसेस दिखाऊँगा आज इस वीडियो में जैसे कि आप देख पा रहे हो यह एक छोटी सी जनकाई दे रहा हूं इस वीडियो के मात्रम से और बिल्कुल लेबिल में कटवारों में मुंग को जो ऐसे आप देख पा रहे हो बिल्कुल लेबिल में क्योंकि एक भी फली ना रहा है नीचे जमीन में अगर फली रहेगी तो हमारा ही नुकसान है और मुंग मुंग का जो रेटर काफी अच्छा है इस समय मुंग रेट जैसे कि आप देख पा रहे हो और यह देखिए कम्माइन पास में आ रही है यह देखिए यह देखिए मैं आपको नजदीक से दिखा रहा हूं तो हमारे यहां किसनवाईयों कम्माइन से ही मुंग की कटाई की जाती है जैसे कि आप देख पा रहे हो यह देखिए यह देखिए और यह पीछे अपना कबाड़ा भार फैक रही है तो इस तरीके से किसनवाईयों कि हम कम्माइन से हार्वेश्टिंग करा रहे हैं नमस्कार